मुझे लगता है जब देश पूरा एकजुट होकर इस पद्धति की जो चुनौती आतंक के द्वारा Pakistan ने निर्माण की है उसका मुकाबला करने के लिए सन्नद्ध हो रहा है, एकजुट हो रहा है, तब इस तरीके से पॉलिटिक्स ऑफ सस्पिशन, संदेह की राजनीति में और विषयों को उछालना, मैं मानता हूं कि इससे अधिक गैर जिम्मेदाराना ऐसा कोई व्यवहार नहीं हो सकता। और इसलिए ये बहुत गैर जिम्मेदाराना व्यवहार है। अगर इनको अपने देश के लोगों के प्रति यकीन नहीं है और विदेशी मीडिया को प्रमाण मानते हुए ये आगे बढ़ रहे हैं, मैं मानता हूं कि ये विदेश परस्क मानसिकता जो कुल मिलाकर कांग्रेस में है, मैं मानता हूं कि उसी का एक परिचायक है और इसकी जितनी निंदा करे कम है।
सर, एक तरफ मध्य प्रदेश के जो तमाम कांग्रेस के नेता हैं वो इस तरह के बयान दे रहे हैं, जबकि सरकार उनकी, दूसरी तरफ मध्य प्रदेश में लगातार अपराध की घटनाएं, दो भाइयों का, छोटे भाइयों का अपहरण, फिर हत्या, अभी एक नाबालिग लड़की का रेप और उसके बाद मर्डर करके बायोगैस टैंक में डंप कर दिया गया। इस तरह की कई घटनाएं मध्य
देखिए, पंद्रह सालों के बाद वैसे तो मुख्यमंत्री जी श्रीमान कमलनाथ जी हैं, मगर जैसे कि मध्य प्रदेश के लोग जानते हैं कि पर्दे के पीछे से कोई और ही सूत्र संभाल रहे हैं, तो इन लोगों ने जिनको प्रश्रय दिया था, जो भी आपराधिक तत्व थे, अभी उनको बड़ा प्रोत्साहन मिल रहा है और उसी के चलते मैं मानता हूं कि ये सारे तत्व अब हावी हो रहे हैं। अन्य अन्य आपराधिक घटनाओं में वो पहले संलिप्त थे ही, अभी पुनः उनकी उसमें सहभागिता सामने आ रही है और इसलिए ये मध्य प्रदेश की जनता को बहुत ही हताश करने वाला विषय है। वैसे भी जनता इन चुनाव परिणामों से प्रसन्न नहीं थी, उनको लगा कि हम ये तो नहीं अपेक्षा कर रहे थे, मगर ये हुआ है।
अपराध की घटनाएं, दो भाइयों का, छोटे भाइयों का अपहरण, फिर हत्या, अभी एक नाबालिग लड़की का रेप और उसके बाद मर्डर करके बायोगैस टैंक में डंप कर दिया गया। इस तरह की कई घटनाएं मध्य
देखिए, पंद्रह सालों के बाद वैसे तो मुख्यमंत्री जी श्रीमान कमलनाथ जी हैं, मगर जैसे कि मध्य प्रदेश के लोग जानते हैं कि पर्दे के पीछे से कोई और ही सूत्र संभाल रहे हैं, तो इन लोगों ने जिनको प्रश्रय दिया था, जो भी आपराधिक तत्व थे, अभी उनको बड़ा प्रोत्साहन मिल रहा है और उसी के चलते मैं मानता हूं कि ये सारे तत्व अब हावी हो रहे हैं। अन्य अन्य आपराधिक घटनाओं में वो पहले संलिप्त थे ही, अभी पुनः उनकी उसमें सहभागिता सामने आ रही है और इसलिए ये मध्य प्रदेश की जनता को बहुत ही हताश करने वाला विषय है। वैसे भी जनता इन चुनाव परिणामों से प्रसन्न नहीं थी, उनको लगा कि हम ये तो नहीं अपेक्षा कर रहे थे, मगर ये हुआ है। और मैं मानता हूं कि लोकसभा चुनाव में मध्य प्रदेश की जनता इस कुशासन का करारा जवाब देगी।
Thank you.